बाढ़ विस्तापीतों के दर्द को दिखाते हुए जब इस बात से ओकर मैं गुजर रहा था तो मेरी नीचे नजर गई और मैं नीचे आ गया यहां पर लोग किस तरीके का पानी पीते हैं आप देखिए जिधर दूर तक देखिए सेलाब और यहां पर महिलाएं हैं पानी निकालती हैं और इसी तरीके से इस कपड़े से एक सूती कपड़ा है इस सूती कपड़े में पानी को छाना जाता है और यही पानी यह लोग पीत हैं घास पूस तमाम तरीके की अजो भी हो सरकार नलका दे तब लूं कि यह पानी जरा में महिलाओं से बातचीत करूं यह यही पानी पानी पीता पानी से खाना बनेगा हां यही बना खाना बन वेची कापडा धोना बच्चों का पानी साब कुछ आहां पाइन यह तबीयत खराब नीए चोटे छोटे बच्चे वो भी अको तुरूंत भी आजए संब्सक्राइब फानी आजहा अपनों आपने यहां जो्जिए ग्वाद में यहां पीना सब चीजाए आ पांट से तबाच में नर्यशा लिए तबुत टबाव होगा सार का सरकार नहें भान फाल उनी की वश्था कोई बेस्था नहीं पर पाने के बाद कैसा है चोड़ दिजा आप छोड़ दीजा ये तस्वीर है, मैं चाहूंगा थोड़ा सा मैं कैमरे के पास भी इसलिए लेकर जा रहा हूँ क्योंकि ये पानी वाकई पीने लायक है ये वाकई पीने लायक है ये पानी क्या इस पानी को आप पीना पसंद करेंगे हम और आप शायद इससे हाथ पर धुलना भी न पसंद करें लेकिन यहां के लोग यही पानी पीने के लिए मजबूर है और तस्वीर देखिए दूर तक यहां भी कुछ आपको घर नजर आ रहे हैं जो कि डूबे हुए हैं उस घर की छत पर कुछ लोग हैं जो कि अपना घरबार छोड़ने के लिए तयार नहीं है कुछ और लोग हैं वहाँ पर रह रहे हैं इंट का भठा यह करीक परीब आधा से दिक डूब चुका है इसी पानी को यह लोग पीते हैं और जिंदगी इसी तरीके से यहां पर आगे बढ़ती है इसे जीना हमारी और आपकी भाषा में तो नहीं कहते हैं कम से कम कामेरा में दिनेश के साथ राकेश पांडे इंडिया नियूज